एक वाइफ को पता करना था कि क्या उसका हस्बन उस पर चीट कर रहा है या नहीं तो उसने एक लड़की को उसके पास बेचा अजानक से उस लड़की ने अपना माइंड चेंज कर लिया था और वो हस्बन को ही ब्लैकमेल करने लग गए इसे के साथ एक आर्टिस भी वाइफ आता हुआ देख सकते हैं वह बहुत ही जाथा टेंशन में थी वहाँ पर वह रूप भी रही थी वह घर आकर अपने हस्बन ओवेन को गले लगाती है इसके बाद हमें पास दिन फ्लैश बैक में दिखाए जाते है रात में सोय हुए थे तभी ब्रूक को एसगर का मैसेज आ गैं थी एसगर परिस से आता है और लड़कीों के न्यूड पेंटिंग मनाता है ऐसगर से रिपोर्टर पुछती है तब लगी की पेंडिंग बनाता है अगर उसे कुछ कनेक्शन फिल हुआ तभी वो पेंडिंग बनाएगा इसके बाद रिपोर्टर ब्रुक के साथ बात करती है उसने कहा कि लोगों को लगेगा कि एक फ्रॉड है ब्रुक कहती कि मुझे इसमें टैलेंट दीखता है यह बहुत आए हुए थे आजकल और ब्रुक प्रेगनंट होने की कुशिश कर रहे है पर आजकल लखी नहीं है ओवन कहता है कि हमें जरह वैकिशन पर जाना चाहिए ओवन को पैरिस में जाना था ब्रुक को आजकल जरह काम है तो इस वज़े से आनी सकती है इसके बाद तो एसकार को लेकर बात करने लगे ब्रुक की फ्रेंड एलेनार ये डिवास अटनी थी उसने कहा कि बहुत सारे लोग चीट करते हैं सिर्फ लड़किया पकड़ी नहीं जाती इस बात को लेकर ओवन जरह इंसिक्यूर फिल करता है घर आने के बाद ब्रुक ने ओवन से सौरी कहा कि फिर सेलिंग स्टार्ट हो जाएगी इसी वज़े से वो नहीं आ सकती ओवन डारेकली टिकेट भी लेकर आया था जो ब्रुक को नहीं दिखा था उसका मोबाइल पीछे रह गया था जिसमें ब्रुक ने एक मैसेज पड़ा जिसमें कहा था कि कल रात हम दोनों को मिलना है उस प्ल पैसो की भी थोड़ी सी प्रॉलम थी जो शो के बाद सौर्ट रोड हो जाएगी तबी आजगार ब्रुक के पास आया वो गहता है कि एक मिलिनर मेरी पेंटिंग में बहुत ही जादा इंट्रस्टेड है ब्रुक ने औरेड़ी उसका नाम सुना हुआ था तो इस बात के पातें नहीं कर सकता तुम्हें उसे हैंडल करना पड़ेगा मैं तुम्हारे बिना वहाँ पर नहीं जाओंगा तो जल्दी से हम वहाँ पर चले जाते हैं ब्रुक ने बात अपने लॉयर फ्रेंड को बताए उसने मजग क्या कि तुम एसगार के साथ पैरिस में जाने वाली पर ब्रुक एसगार के साथ जा रही है इस वज़े से उसे गुस्ता आ जाता है उसने वीकेंड पर अपना शो कैंसल किया था पर अब ये शो वो ले ले लेता है आज मिडल आफ दे नाइट वो अचानक से उठकर कहीं चला गया उसने एक टैक्सी बुक की थी इसकी इनफॉ पुरी मुझे कवर करनी थी प्रुक उसे ऐसे जाने के लिए सौरी कहती है ओवेन ने नोटिस कि बहुत या च्छे-चे कपड़े लेकर जा रही है तो ब्रुक कहती है कि वहाँ पर मुझे शाय डिनर के लिए भी जाना पड़े तो मुझे लेकर वरी करने की कोई भी नहीं है उसने कहा कि हमें एक दूसरे पर ट्रस करना चाहिए ब्रुक के जाने के बाद वेन अपने फ्रेंड के साथ एक बार में आया वो कुछ ड्रिंग्स ले रहे थे पर उवेन ज्यादा ड्रिंग नहीं करता अचानक से लड़की ओवेन को अप्रोच करती है इसका नाम पर प्रुक उससे भाव नहीं देती है नुई-यॉक में ओवेन एमी के साथ था पर अब वो घर जाना चाहता था पर एमी कहती है कि मेरी फ्रेंड दो मिनिट में यहाँ पर आ रही है वो तुमारी बहुत बड़ी फैन है तो उससे तुम मिल लेना उसने उसका आटोग्राफ भी लिया ओवेन के फ्रेंड एडम को जाना थो तो एडम ने कहा कि हमें यहाँ से चलना चाहिए पर ओवेन उस लड़की के लिए रूक रहा था एडम रियलाज करता है कि ओवेन एक गलती कर रहा है एमी को अपनी फ्रेंड का मैसेज आता है कि आज रात वो आ नहीं उसे एक व्यू दिखा गर गहता है कि इस ब्यूटिफुल से व्यू को देखो मेरे साथ इसी मुमेंट पर रहो बूक ने कहा कि मुझे जाना पड़ेगा एजगर गहता है कि सिर्फ मेरे साथ एक जिंग लो और इसके बाद हम देखेंगे इसके पैरललल में हम देखते है कि वेन एमी के साथ इंटिमेट हो गया था ब्रूक के वेन को बहुत सारे मैसेज आ रहे थे पर वो कुछ भी रिप्लाइ नहीं कर रहा था वेन एमी से कहता है कि मेरी एक वाइफ है जिससे मैं बहुत ही प्यार करता हूँ मैंने आज तक ऐसा कुछ भी किया नहीं था एमी ज़रा से उसे जॉब मिल सकती है उसी कर लेकर उसे ब्लैक मेल करने लगके ओवेन भी अपना मैरे सेव करने के लिए इस बात के लिए मान जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रूक घर पर आई वो घर आते ही ओवेन को गले लगा लेती है अगली दिन गैलरी में एसगार ने ब स्टेमांता है ने रात में इनका शोव हुआ वेन भेजान लेता है कि ब्रेंटिंग भुड की है जिस तरीके से ऐसगार प्रूक के पास था यह सारी चीजे उसे अच्छे नहीं लगी उसके फ्रेंड ने भी पहचान लेया था कि यह प्रेंटिंग भुड की है यह शोव करते रहें और मैं किसी और से मिलाई नहीं उसके फ्रेंड ने पुछा कि तुमने आखिर में किया क्या है वेन ने कहा कि मैंने बहुत बड़ी mistake कर दी, friend को भी Owen पर गुसा आता है, Owen को Amy को देखते हो है, Brooke ने देख लिया और उसे पुछते है, क्या तुम उस लड़की को जानते हो Owen ने कहा कि मैं बहुत सारे लोगों को मिलता रहता हूँ, तो उसे याद नहीं है, Amy को देखने के बाद Asgard उसकी पीछे पढ़ गया, और आकर वो Brooke से उसे मिलवाता है, Brooke ने Owen को introduction दिया, तो Amy कहा थी कि मैं उसे जानती हूँ, कल ही मैंने इनका autograph लिया था, Owen कहाता है कि मैं जारा confused हूँ, मैं शायद तुम्हें नहीं जानता, अब इसके बाद Amy को जाना था, तो Asgard भी उसकी पीछे पीछे जाता है, Amy डारेकली Owen के घर पर आए, जहाब और Owen अकेला था, Owen ने कहा कि हम दोनों फेर से नहीं मिल सकते, पर Amy कहती है यहाँ पर चल क्या रहा है, इसके बारे में तुम्हें कुछ भी आइडा नहीं है, इसके बाद हमें और एक फ्लैश बैक दिखाय जाता है, जब सारे फ्रेंड्स मिलकर डिनर के लिए गए हुए थे, प्रुक ने अपने लॉयर फ्रेंड से बात की थी, और कहा था कि शायद उसे लग रहा है, कि Owen उसके बाद बुरुक अगली दिन फिर से अपने फ्रेंड से मिली थे, उसके फ्रेंड ने उसे समझाने की कुशिश की कि वह एक्च्वल में काम में होगा, पर बुरुक मानती नहीं, उसे लगता है कि फ्रेंड ने कहा कि बहुत सारे केसे में, जब भी हमें फ्रूव करना होता है कि हस्बंड चीट कर रहा है, तब हम एक लड़की कुश के पास भेचते हैं, अगर उसके साथ फट करने की कोशिश करता है, या फिर कुछ अलग होता है, तो यह सब हम रेकॉर्ड कर लेते हैं, एसी एक एजनसी को जान दी थी, जिसका नंबर वो ब्रूग को देती है, उसने ये भी कहा कि तुम्हें ओवेन पर ट्रस करना चाहिए, तुम्हें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, रात में ओवेन का इस तरीके से जाना ब्रूग को सोनन नहीं देता, जहावर ओवेन ने क प्रूग की थी, इसकी लोकेशन ब्रूग ने देखी, एक बहुत अच्छा मॉटल था, ब्रूग से अब रहा नहीं जा था, एक्चुल सिचुएशन क्या है उससे पता करना था, तुम्हें ने कहा कि जब मैं रात में जाओंगी, तु जरा अलग लगूंगी, तुम मुझ पर पुरा ट्रस कर सकती हो, मेरा एक बॉइफ्रेंड है, जिससे मैं बहुत ही प्यार करती हो, मैं कभी भी उस पर चीट नहीं करूंगी, ब्रूग जरा अंशूर थी, एमे ने कहा कि अगर तुम्हें लगता है कि हमें इस सब कैंसर कर देना चाहिए, तु मुझे सिर्फ एक मैसेज कर देना, और मैं वहाँ से चली जाओंगी, इसके बाद ब्रूग जब पैरिस में थी, एसगर उस पर मूव करने की कोशिश कर रहा था, तबी ब्रूग ने एमे को मैसेज कर दिया था, कि सारी डिल ओफ कर दो, पर एमे ने बात नहीं सुनी थी, एमे ने उवेन के सा है, तुमने मुझे क्यों चूज किया, ब्रूग कहती कि तुम बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड हो, यह बात सिर्फ तुमें पता नहीं है, ब्रूग कहती कि तुमने मुझे क्यों चूज किया, एसगार ने कहा कि तुम बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिव हो लो, जब मैं करता हो तो मुझे music सुनाए देता है पर जब मैं तुम्हारे साथ होता हो तब भी मुझे वही music सुनाए देता है यानि कि उन दोनों में यह बहुत ज्यादा special है और इसे और इसे एक्सप्लोर करना चाहता था इस बात के लिए उसे मना कर देती है उसने एमी को कैंसल करने का message क पर एमी का कुछ भी रिप्लायन ही आता इस बात से बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो गई थी और ने को भी कॉल लग नहीं रहा था इसे बहुत ही ज़दा करना चाहिए यह सुनने के बाद भी प्रूक वहाँ से चली गी अगली दिन गैलरी में एमी ब्रूक से मिलने के लिए एमी कहती है कल रात कुछ अजीब हुआ मेरी फोन की बैटरी भी चली गई थी यानि में कुछ भी आडियो रेकॉर्ड नहीं कर पाए और हमारा वीडियो व करता कि एक्च्वल में तुम वहाँ गई थी या नहीं एमी ने ओवेन से जो आटोग्राफ लेया था यह वो ब्रूक को दिखा दिया कहती कि मेरे पास प्रूफ है इसके बाद ब्रूक ने एमी को पेक कर दिया कहती है रात में मेरी आर्ट गैलरी दिखने के लिए आना तु ओपी उवेन ने गहा कि फर्स नम्बर पर कोन है एमी फर्स नम्बर बताने से नहीं डरती चार नम्बर पर तुम्हारा नाम है इसे के बाद उन्होंने नाइट एक साथ स्पेंड की थिये रात में एमी जब आर्ट गैलरी में आई तो ओवेन ने कहा क्यों से मिला भी नहीं उवेन बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो, एमी कहा थी कि इस situation के बारे में तुमें कुछ भी पता नहीं है, तभी वहाँ पर Asgard आ गया, Asgard उवेन से कहता है कि यहाँ डार्क में तुम कर क्या रही हो, उवेन अल्रेडी गुसा था, तो Asgard को पंच कर देता है, इन दोनों में फाइट होती, पर Brooke ने Asgard को रोख लिया, इसके बाद Asgard एमी को घर लेकर जाने लग गया, Brooke उवेन को कंफरंट करती है, एमी ने लिया हुआ ओटोग्राफ उसने उसे दिखाया, पुछती कि तुमने मुझे जूट क्यों कहा, ओवेन ने कहा कि हम फ्रेंड्शिप ट्रिंग ले रहे थे, उसमें उसने मेरा आटोग्राफ ले लिया था, इसमें कुछ भी बड़ी बात नहीं है, लोग मेरा आटोग्राफ लेते, मेरी फोटो लेते, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, बुछा कि क्या एमे ने तुम्हारे साथ सिल्फी ली थे, ओवेन कहता है कि हा ली थे, अब बुछ को कन्फर्म हो गया कि एमे जुट बोल रही थे, उसे इस बात को लेकर कन्फरंड कर दिया, बुछ जब कुछ सच बता दो, ओवेन कहता है कि मुझे गलती होगे, इस बात से बुग बहुत ज़्यादा अफसेट होगे, ओवेन उसका पीछा करने की कोशिश करता है, बुग ने कहा कि मुझे साब साब बता हो, क्या तुम उसके साथ इंटिमेट हुए थे, ओवेन इस बात के लिए उसे सौरी कहता है, बुग ने कहा कि रात में भी अजीव से तुम कही पर भी चले जाते हो, मुझे अभी के अभी तुम्हारा फोन देखना है, सारी जीज़े चेक करनी है, ओवेन उसे फोन नहीं देता, तो बुग गुस्से में घर चली गए, इसके बाद ओवेन जब घर पर आया, तो एमी भी उसके घर पर आई थी, एमी ने ओवेन को बता दिया, कि तुम्हारी वाइफ ने मुझे तुमसे मिलने के लिए हायर किया था, मैं एक काम करने वाली थी, पर तुम्हें देखकर मुझे एक ओपोईजिनेटी दिखी, इसे के पैरलल में हम देखते हैं, कि बुरूक अपने फ्रेंड के साथ थी, उसने एक निउस में पॉलिटीशन के बारे में पढ़ा, जो अपनी वाइफ पर चीट कर रहा था, इसमें उसने एक एड्रेस देखा, तो यही एड्रेस ओवेन को अपने फोन पर मिला था, इसका मतलब है, उस रात ओवेन जब बाहर गया था, तो यही निउस कवर करने के लिए गया था, वो सच बोल रहा था, उसका किसी और के साथ चक्कर नहीं चल रहा, ब्रूक ने उसके साथ जो भी गया, इसके लिए उसे बुरा लगता है, और वो डारेक्ली घर पर आगे, पर घर पर एमी ओवेन के साथ थी, तो इस बात से और भी ज़्यादा वो गुस्ता हो गया, उवेन ने कहा कि तुमने ही मुझे सेट अप किया था, मैं इस बात को बिलीव नहीं कर सकता, ब्रूक कहा थी कि मैं तुम्हारा टेस्ट ले रही थी, तो मैं ऐसा कुछ भी करना नहीं चाहिए था, उवेन ने कहा कि तुमने ही मुझे इसमें फसा है, अगली सोबा तुम बहुत ही ज़्यादा डिस्टरब होकर आई थी अब उस रात का फ्लैश बैक हमें दिखता है बुरुक एमी को कॉंटेक्ट नहीं कर पा रही थी तो इस बात से वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टरब होके ऐस गर उसे ऐसे देख लेता है उसने कहा कि मेरे रूम में आओ उसने उसे एक स्टीट दिखाई और कहा कि ऐसे एक वॉल पर में पेंट करता था और तुमने मेरा टैलेंट डिस्कवर किया है हम दोने इस मुमेंट में हमें इसे इस तरीके से जाने नहीं देना चाहिए उसके साथ इंटिमेट होने लग गया पर ब्रूक ने उसे मना कर दिया अब प्रेजिजन में ओवेन ने ब्रूक से पुछा था कि क्या दुमारे और एसगार के बीच में कुछ है तो ब्रूक कहते कि तुमने मुझ पर चीट किया तो इस सवाल तुम नहीं पूछ सकते है इसका आंसर वो उसे कभी भी नहीं देगी है इसके बाद ओवेन अबने बैग भरी और यहां से हो जाने लग गया ब्रूक उसे बुछती है कि क्या तुम क्रिसमस के लिए वापस आओगे है ओवेन ने अपने सूट में से दिकेट निका ले उसने कहा कि क्या मेरे साथ क्रिसमस के लिए पैरिस पर आओगी है ब्रूक इसके लिए हा कह देती है इन दोनों ने एक दुसरे को माफ कर दिया था इसके बाद बहुत सारा टाइम गुजर जाता है और हम इन दोनों की बेबी को भी देख सकते है इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अचा रहागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कर दिजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दान में मत भूलिएगा हम विर से मिलेंगे और एक नहीं मूव के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया